हेलो फ्रेंड्स, फाइनली IRCTC का रिजल्ट आ चुका है। जो रिजल्ट है वो काफी ज्यादा शानदार आया है। रिजल्ट के बाद अब हम इस शेयर की प्रॉपर वैल्यू निकालेंगे, यानी जब कंपनी के शेयर को हायर पी मिलता था उस अकॉर्डिंग कंपनी के शेयर की वैल्यू क्या हो जानी चाहिए, और अदर इंटरनेट कंपनी से आप पीयर कंपैरिजन करते हैं तो उस अकॉर्डिंग कंपनी की फेयर वैल्यू क्या निकल के आती है, और रिजल्ट के बाद जो कंपनी का ईपीएस बढ़ा है उस अकॉर्डिंग कंपनी का करंट पी क्या हो चुका है, ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कंपनी का रिजल्ट कैसा रहा, जिसमें रेवेन्यू की बात करें तो एफ आई ट्वेंटी वन में जो सितंबर क्वार्टर है वहां कंपनी का रेवेन्यू 88.5 करोड़ था, जो बढ़कर सितंबर क्वार्टर एफ आई ट्वेंटी टू में ये हो चुका है 405 करोड़ का। यानी इसमें आप जंप देखेंगे रेवेन्यू ग्रोथ में 357% की। यहां पे आपको लगेगा कि जो ग्रोथ है वो काफी तेजी से बढ़ी है, पर पिछले साल आप देखते हैं तो कोविड का समय था, वहां पे हम सबको पता है कि जो कंपनी की सर्विसेज काफी हद तक बंद थी, जिस वजह से कंपनी की revenue as well as profit growth में काफी ज्यादा डिक्लाइन देखा गया था। अभी जो ये सेल्स और जो प्रॉफिट है यहाँ पे नॉर्मल आ चुके हैं, जिस वजह से लास्ट ईयर के कंपैरिजन में आप देखते हैं तो ये आपको काफी हाई प्रॉफिट ग्रोथ और रेवेन्यू ग्रोथ आपको दिखाई देगी लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। तो ये कारण है इसका जो आपको इतना तेज जंप दिखाई दे रहा है वो लास्ट ईयर के बेसिस पे दिखाई दे रहा है। यहां पे प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट लास्ट ईयर यानी सितंबर क्वार्टर एफ आई ट्वेंटी वन की बात करें तो 32.6 करोड़ का था और ये बढ़कर एफ आई ट्वेंटी टू में सितंबर क्वार्टर में 158.5 करोड़ का हो चुका है। यानी जंप की बात करें तो 386% का बढ़ चुका है। तो ये काफी अच्छा माना जाएगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो लास्ट ईयर माइनस सिक्स परसेंट के थे और इस समय हम देखते हैं तो ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफी तेजी से बढ़े हैं, 52.23% के हो चुके हैं, यानी काफी ज्यादा जंप आया है। उसके बावजूद हम देखते हैं तो कंपनी का शेयर प्राइस इतनी तेजी से नहीं बढ़ा है। तो ये क्या कारण हो सकते हैं शेयर प्राइस नहीं बढ़ने के, वो आगे हम डिस्कस भी करेंगे। सबसे पहले जो रेवेन्यू है उसका ब्रेकअप भी देख लेते हैं। जो कंपनी का रेवेन्यू ब्रेकअप है यानी इंटरनेट टिकटिंग से कंपनी का जो रेवेन्यू है वो लास्ट ईयर 58.2 करोड़ था और इस साल 265 करोड़ का हो चुका है। कैटरिंग सर्विस की बात करें तो लास्ट ईयर 17 करोड़ के अराउंड था और इस साल 71.4 करोड़ का हो चुका है। और अदर सेगमेंट की बात करें तो कंपनी का जो रेवेन्यू है वो 13.3 करोड़ था और इस साल 68.6 करोड़ हो चुका है। यानी सारे ही सेगमेंट में काफी तेजी से ग्रोथ देखी गई है। अब इसमें जो कंपनी का ईपीएस की बात करते हैं तो कंपनी का रिजल्ट आने से पहले जो कंपनी का ईपीएस चल रहा था वो चल रहा था थ्री रुपीज सेवेंटी टू पैसा का।
अभी ये रिजल्ट आने के बाद जो कंपनी का ईपीएस बढ़ा है वो बढ़ा है वन रुपीज फिफ्टी सेवन पैसे से। अब ये जो टोटल ईपीएस हो चुका है सितंबर क्वार्टर एफ आई ट्वेंटी टू तक, इसमें हम देखते हैं तो कंपनी का ईपीएस काफी तेजी से बढ़ा है और ये ईपीएस बढ़कर फाइव रुपीज ट्वेंटी नाइन पैसा हो चुका है। अब इसमें आप फेयर पी कंपनी को देना चाहते हैं तो फेयर पी अगर हंड्रेड का आप देना चाहते हैं तो हंड्रेड का दे सकते हैं, क्योंकि आप पीयर कंपैरिजन भी करते हैं अदर इंटरनेट कंपनी से, चाहे इंटरनेट कंपनी से कर लीजिए या कोई भी आप मोनोपोली कंपनी से कर लीजिए, उनका पी आपको अराउंड हंड्रेड के आसपास ही ट्रेड करता हुआ मिलेगा। उस कंपैरिजन में कंपनी का पी काफी ज्यादा है। अभी कंपनी का करंट पी हो चुका है रिजल्ट के बाद, यानी रिजल्ट में जो कंपनी का ईपीएस काफी तेजी से बढ़ा है उसके बावजूद कंपनी की शेयर प्राइस नहीं बढ़ी है, जिस वजह से करंट पी कंपनी का ऑटोमेटिकली निकल के आता है 161 का, यानी काफी तेजी से कंपनी का ईपीएस में डिक्लाइन देखा गया है। यहां पे आप पीयर कंपैरिजन भी करना चाहते हैं तो इन्फो एज का जो प्राइस टू अर्निंग है वो 106 का है, इंडिया मार्ट का प्राइस टू अर्निंग 71 का है, आईईएक्स की बात करते हैं तो वो भी एक मोनोपोली है, उसका प्राइस टू अर्निंग 80 के अराउंड है, सीडीएसएल का प्राइस टू अर्निंग 55 का है। उसके कंपैरिजन में जो ये आईआरसीटीसी है इसका प्राइस टू अर्निंग 250 का ट्रेड कर रहा था कुछ समय पहले, यानी गवर्नमेंट की जो पॉलिसी का अनाउंसमेंट नहीं हुआ था उससे पहले जो इसका प्राइस टू अर्निंग है वो 250 के अबव ट्रेड कर रहा था। अभी गवर्नमेंट की पॉलिसी का अनाउंसमेंट होने के बाद जो शेयर है उसमें काफी तेज डिक्लाइन देखा गया और रिजल्ट इतने मजबूत आने के बाद भी जो कंपनी का शेयर है वो बढ़ा नहीं है। अब इसमें वैल्यू क्या-क्या निकल के आती है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। अगर फेयर पी जो अदर इंटरनेट कंपनी के शेयर को मिलता है लगभग 100 के अराउंड, आप 100 का फेयर पी इसको भी दे सकते हैं, हो सकता है फ्यूचर में ये 100 का पी ही क्रिएट करता हुआ दिखे। तो उस अकॉर्डिंग आज के जो रिजल्ट आए हैं, आज के रिजल्ट के अकॉर्डिंग इसकी फेयर वैल्यू मैं आपको बता रहा हूं। फ्यूचर में फिर जब रिजल्ट आएंगे, जब फिर से इसका ईपीएस बढ़ेगा तो जो इसका रिजल्ट उसके अकॉर्डिंग जो इसकी वैल्यू होगी वो और ज्यादा हो जाएगी। अब इसमें जो वैल्यू निकल के आती है पांच रुपए उनतीस पैसे जो कंपनी का करंट ईपीएस हो चुका है, जिसको मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो इसकी वैल्यू निकल के आती है फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन रुपीज। यानी अदर आप कंपनी से कंपेयर करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग पांच सौ उनतीस रुपए रिजल्ट के बाद इसकी वैल्यू हो जानी चाहिए। या अभी यानी रिसेंट टाइम्स में हम देखते हैं तो 250 के ऊपर इसका पी ट्रेड करता था, उसके अकॉर्डिंग इसकी वैल्यू जो फाइव रुपीज ट्वेंटी नाइन पैसे है इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए 251 से। अब इसको आप 251 से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसकी वैल्यू निकल के आती है तेरह सौ सत्ताईस रुपए। अगर ये गवर्नमेंट का अनाउंसमेंट नहीं आता, ये जो इंटरनेट टिकटिंग में जो ये कन्वीनियंस फीस का अनाउंसमेंट नहीं आता फिफ्टी फिफ्टी का, तो इसकी वैल्यू लगभग आज मतलब पिछले करंट पी के हिसाब से इसकी वैल्यू लगभग तेरह सौ रुपए के अराउंड हो जानी चाहिए थी, जबकि करंट मार्केट प्राइस कंपनी के शेयर की चल रही है आठ सौ पचपन रुपए रिजल्ट के बाद। अब यहां पे आगे जो एक्सपेक्टेड ईपीएस कंपनी का हो सकता है, आगे आने वाले रिजल्ट कैसे रह सकते हैं, इसमें दो क्वार्टर आगे और डिस्कस कर, कर लेते हैं, जिसमें क्वार्टर फोर तक F Y twenty two possible EPS आज के रिजल्ट के बाद हो जाना चाहिए सेवन रुपीज के अराउंड। यानी वही आप फेयर पी से कंपेयर करते हैं तो फेयर पी हंड्रेड तो वैल्यू निकल के आती है सात सौ रुपए, जो कंपनी का करंट पी निकल के आता है वन फिफ्टी, अगर यही पी फ्यूचर में भी रहता है तो वैल्यू निकल के आती है ये quarter four F Y twenty two तक एक हजार पचास रुपए, और जो ढाई सौ का पी पहले कंपनी के शेयर को मिलता था उसके अकॉर्डिंग वैल्यू निकल के आती है सत्रह सौ पचास रुपए। तो ये तीन वैल्यू निकल के आती है, तो आप इसको देख सकते हैं। सो, आज का वीडियो यही ओवर होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को आप जरूर शेयर भी करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.